Dr ritu singh हुई बहुजन समाज पार्टी में शामिल। जी हाँ दोस्तों, आपने बिल्कुल सही सुना। मैं हूं पराग महेंद्र, आप देख रहे हैं nationalchaupal। इस वक्त के सबसे बड़ी खबर से आपको रूबरू कर रहे हैं। Dr ritu singh delhi university के प्रोफेसर, ये बहुजन समाज पार्टी में शामिल हो चुकी है। दिल्ली यूनिवर्सिटी में Dr ritu singh काफी लंबे समय से ये असिस्टेंट प्रोफेसर के तौर पर कार्यरत थी, लेकिन इनके यूनिवर्सिटी के जो प्रिंसिपल है, तमाम जातीय षड्यंत्रों के आधार पर उनके ऊपर में अनेकों इल्जामात लगाए गए और उसके बाद में उनकी नौकरी से उनको हाथ धोना पड़ा। Dr ritu singh ने इस पूरे के पूरे मामले को ध्यान में रखते हुए उन्होंने अपनी न्यायिक लड़ाई लड़ना शुरू करी और अपने ही यूनिवर्सिटी के बाहर एक लंबे समय तक उनका धरना चला। काफी समय तक, यहाँ तक कई महीनों तक ये धरना देखा गया, उसके बावजूद भी उनको न्याय नहीं मिला। Dr ritu singh इनका ये मानना था कि उनको नौकरी नहीं तो न्याय चाहिए और इसी आधार पर उनकी लड़ाई लगातार जारी थी। बार-बार जो पुलिस प्रशासन के जरिए उनको परेशान किया गया, उनके धरने को नेस्तनाबूद करने का काम किया गया, उसके बावजूद भी Dr ritu singh ये लगातार दिल्ली यूनिवर्सिटी के सामने में अपने आंदोलन को लेकर बरकरार रही। अभी थोड़े दिनों पहले एक वीडियो Dr ritu singh इनके माध्यम से जारी किया गया, जहां पर उन्होंने ये 24 के चुनाव के मद्देनजर रखते हुए राजनीतिक पारी शुरू करने की भी बात साझा की थी। उनका ये मानना था कि अब जिस तरीके सामाजिक तौर पर वो अपने तमाम जो अन्याय उनके साथ हुआ है उसको लेकर वो मैदान में नजर आ रहे थे, अब उनका ये मानना था कि राजनीतिक तौर पर भी अब ये तमाम बहुजन महापुरुषों की विचारधारा के साथ देश में जो मनुवादी ताकतें जो जिस तरीके से मजबूत हो रही है उनको नेस्तनाबूद करने के लिए अब वो चुनावी मैदान में होंगी। अब सबसे बड़ी बात, जब से उन्होंने ये ऐलान किया, ये अटकलें बनी हुई थी कि आखिर Dr ritu singh किस राजनीतिक पार्टी से चुनाव लड़ेगी, किस तरीके से उनकी अब ये दावेदारी होगी। ऐसे में अब एक बड़ी खबर निकल कर आ गई कि Dr ritu singh इन्होंने बहुजन समाज पार्टी का दामन थाम लिया है, हाथी की सवारी करना शुरू कर ली है और अनुमान ये लगाया जा रहा है कि चंडीगढ़ से वो अपनी चुनावी दावेदारी पेश कर सकती है। वो अब जिस तरीके से चंडीगढ़ लोकसभा सीट से या चंडीगढ़ से वो अब चुनाव लड़ सकती है। तो इस पूरी की पूरी खबर को लेकर आपकी क्या राय है? Dr ritu singh ने जो बहुजन समाज पार्टी से अब वो अपनी मजबूत दावेदारी, वो अब बहुजन समाज पार्टी का जो उन्होंने दामन थामा है, इसको लेकर आपकी क्या राय है, प्रतिक्रिया क्या है, लिखकर जरूर बताएं। nationalchaupal के जरिए सबसे पहले ये खबर आपके साथ में साझा करी जा रही है, तो अपनी राय जरूर बताएं। मिलते हैं नए वीडियो में, तब तक के लिए जय भीम, जय भारत।
nationalchaupal लगातार मनुवादी ताकतों के खिलाफ काम कर रहा है और काम करते रहेगा। बहुजन समाज से जुड़े और उसके आंदोलन से जुड़े हर खबरों को आप तक पहुंचाते रहेगा। लेकिन हमारे साधन संसाधन की कमी के कारण हम इस लड़ाई में कमज़ोर हो रहे हैं। आप तमाम साथियों से हम अनुरोध करते हैं कि nationalchaupal को बचाइए, हमें आर्थिक सहयोग करें और हमें मजबूती प्रदान करें। जय भीम, जय भारत।